की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, आज दासी सतगुरु निरंकार दातार के आशीर्वाद से साध संगत माँ के चरणों में ये जो विचार रखने जा रही है, इन विचारों का टॉपिक है मन के जीते जीत है, मन के हारे हार। कहते हैं कि मन के जीते जीत जीत है, मन के हारे हार। मन के जब मन ये जीत जाता है, कहते हैं कि मन जब इस परमपिता परमात्मा को पूरी तरह से अपने अंदर समर्पित कर देता है तो फिर उसे हर जगह परमपिता परमात्मा ही नज़र आता है। फिर उससे कोई भी काम गलत नहीं होता है, वो हर काम अच्छा ही करता है। फिर काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार उसके नज़दीक भी नहीं आते हैं। इसी तरह की story आप जी के चरणों में दासी शेयर करने जा रही है, आप जी परवान करें। अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। साध संगत जी कहते हैं, एक दिन सुबह सुबह डोर बेल बजी। डोर खोला तो देखा एक आकर्षक कदकाठी का व्यक्ति चेहरे पर प्यारी सी मुस्कान लिए खड़ा है। मैंने कहा, जी कहिए। ये महात्मा कहने लगे, मैंने कहा जी कहिए। तो उसने कहा, अच्छा जी, आप तो डेली हमारी ही गुहार लगाते थे। मैंने कहा, माफ़ कीजिए भाई साहब, मैंने पहचाना नहीं आपको। तो वह कहने लगे, भाई साहब मैं वो वह हूँ जिसने तुम्हें साहब बनाया है। अरे ईश्वर हूँ, ईश्वर। तुम हमेशा कहते थे ना कि नज़र में बसे हो पर नज़र नहीं आते, लो आज नज़र आ गया। अब आज पूरे दिन तुम्हारे साथ ही रहूँगा। मैंने चिढ़ते हुए कहा, ये क्या मजाक है? उन्होंने कहा, अरे नहीं, मजाक नहीं है, सच है। सिर्फ तुम्हें ही नज़र आऊँगा, तुम्हारे सिवा कोई देख सुन नहीं पाएगा मुझे। इससे पहले वो कुछ कहता, मेरी माँ आ गई। अकेला खड़ा खड़ा मेरी माँ मुझे कह रही है, अकेला खड़ा खड़ा क्या बोल रहा है, क्या कर रहा है, यहाँ चाय तैयार है, चल आजा अंदर और चाय पी ले। अब उनकी बातों पर थोड़ा बहुत यकीन होने लगा था और मन में थोड़ा सा डर भी था। मैं जाकर सोफे पर बैठा ही था कि पास में आकर वह बैठ गए। चाय आते ही, जैसे ही मेरी माँ ने मुझे चाय दी, चाय आते ही जैसे ही मैंने फर्स्ट सिप पिया, पहला घूंट पिया, तो मैं गुस्से से चिल्लाया, अरे माँ, ये हर रोज़ इतनी चीनी डालते हो आप। इतना कहते ही ध्यान आया कि अगर ये सचमुच में ईश्वर मेरे पास बैठे हैं तो इन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा कि कोई अपनी माँ पर गुस्सा करे, कोई गुस्से से अपनी माँ के साथ बात करे। अपने मन को मैंने शांत किया और समझा भी दिया कि भाई तुम नज़र में हो आज, ज़रा ध्यान से कि तुम नज़र में हो, ये बात मैंने ध्यान रखनी है। बस फिर मैं जहाँ जहाँ वहाँ मेरे पीछे पीछे पूरे घर में थोड़ी देर बाद नहाने के लिए जैसे ही मैं टॉयलेट की तरफ चला तो उन्होंने भी कदम बढ़ा दिए। मैंने कहा प्रभु यहाँ तो बख्श दो। खैर नहाकर तैयार होकर मैं पूजा घर में गया। विश्वास करना कि फर्स्ट टाइम में ही, पहली बार में ही मैंने जब प्रभु का वंदन किया, प्रभु की पूजा की, इसका सिमरन किया, इसको दिल से याद किया, क्योंकि आज अपनी ईमानदारी जो प्रूफ करनी थी। फिर ऑफिस के लिए निकला, अपनी कार में बैठा तो देखा पास में महाशय पहले से ही बैठे हुए हैं। ट्रैवल शुरू हुआ, तभी एक फ़ोन आया और फ़ोन उठाने ही वाला था कि ध्यान आया तुम नज़र में हो। कार को साइड में रोका, फ़ोन पर बात की और बात करते करते कहने ही वाला था कि इस काम के ऊपर के पैसे लगेंगे, पर ये तो गलत था, पाप था, तो प्रभु के सामने ही कैसे कहता। तो एकाएक मुंह से निकल गया, आप आ जाइए, आपका काम हो जाएगा। फिर उस दिन ऑफिस में ना स्टाफ पर गुस्सा किया, ना किसी वर्कर से बहस की। वह पहला दिन था जब क्रोध, घमंड, किसी की बुराई, लालच, अपशब्द, बेईमानी, झूठ, ये सब मेरी डेली रूटीन का हिस्सा नहीं बने। शाम को ऑफिस से निकला, कार में बैठा तो पास में बैठे ईश्वर को बोल ही दिया, प्रभु सीट बेल्ट लगा लें, कुछ नियम तो आप भी निभाएं। उनके चेहरे पर संतोष भरी मुस्कान थी। घर पर जब रात के समय भोजन परोसा गया तब शायद पहली बार मेरे मुख से निकला, प्रभु पहले आप लीजिए। और उन्होंने भी मुस्कुराते हुए पहली बाइट मुंह में रखी। भोजन के बाद माँ बोले, पहली बार खाने में तुमने कोई कमी नहीं निकाली, आज क्या बात है, सूरज पश्चिम से निकला है क्या? मैंने कहा, माँ आज सूर्य उदय मन में हुआ है। रोज़ मैं फॉर्मेलिटी में खाना खाता था, आज मैंने भगवान का प्रसाद ग्रहण किया है माँ, और प्रसाद में कोई कमी नहीं होती। थोड़ी देर घूमने के बाद जब अपने कमरे में गया, शांत मन और शांत दिमाग के साथ पिल्लों पर अपना सिर रखा, सिरहाने पर अपना सिर रखा, तो ईश्वर ने प्यार से सिर पर हाथ फिराया और कहा, आज तुम्हें नींद के लिए किसी म्यूजिक, किसी मेडिसिन, किसी बुक के सहारे की ज़रूरत नहीं है। गहरी नींद गालों पे थपकी से उठी। कब तक सोएगा, जाग जा अब। माँ की आवाज़ थी कि बेटा कब तक सोएगा, अब जाग जा। इतनी गहरी नींद आई इस प्रभु परमात्मा के प्यार में। सपना था शायद, हाँ सपना ही था, पर नींद से जगा दिया। अब समझ में आ गया इस ईश्वर का इशारा कि तुम मेरी नज़र में हो। जिस दिन ये समझ गए कि ये ईश्वर हमें देख रहा है, सब कुछ ठीक हो जाएगा। सपने में आया एक विचार भी आंखें खोल सकता है। हाँ संगत जी, जब हम प्रभु परमात्मा को अपने नज़दीक देखते हैं तो फिर हमें हर जगह इसी का दीदार होता है। फिर काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार आने का मन में सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि ये प्रभु परमात्मा हमें शक्ति दे रहा है, हर काम करने की बल, बुद्धि, विवेक बख्श रहा है, सब कुछ ये दे रहा है। निरंकार ये मौन है कितना, हम भी कम बोला करें, बिन बोल बोले बिन तोले रसना से हम कुछ ना बोला करें। यहाँ पर sampuran hardev vani में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज कितना स्पष्ट समझा रहे हैं कि ये निरंकार ये मौन है, ये ज़्यादा नहीं बोलता, इसलिए हम भी कर्म ज़्यादा करें और बोल कम बोलें। हम अपनी रसना से तोले बिना किसी को कुछ शब्द ना कहें। कहते हैं तलवार के घाव भर जाते हैं, लेकिन मुख से निकले जो शब्द अगर दिलों को दुखाने वाले हैं तो वो कभी भी वो कभी भी सारी ज़िंदगी वो उस दिमाग से नहीं निकल सकते जिसको वो कहे गए हैं। इसलिए पहले तोलो फिर बोलो, सोच समझ कर बात करनी है। सतगुरु हमें हर पल ऐसी ऐसी शिक्षाएं दे रहे हैं जिससे कि हम अपनी वाणी से, कर्म से, व्यवहार से हम अपना जीवन बदल सकते हैं। हमने अपना जीवन बदलना है, हमने अपने आप को चेंज करना है, दूसरे को नहीं। अपनी नबेड़ तैनू होर नाल की, गठरी संभाल तैनू चोर नाल की। हमने अपने सामान की रखवाली करनी है। हमारा सामान क्या है? हमारा सामान ये मन है, हमारा ये जुबान है। हमने इस जुबान से सोच समझ कर बोलना है। हम ऐसे शब्द बोलें जो दूसरों को ठंडक देने वाले हों। हम ऐसे शब्द बोलें जिससे कि दूसरों के दिल को इतनी खुशी मिले, वो कहें कि अभी हम थोड़ी देर और ये शब्द सुन लें। ये सब सतगुरु की कृपा से ही होता है। जब सतगुरु मेहरबान हो जाता है तो ये अपने भगत के भावों को बदल देता है। इतनी गुड थॉट्स ला देता है मन में कि वो गुरसिख सतगुरु की आंख से ही देखता है, सतगुरु के कानों से ही सुनता है। sampuran avtar vani में शहनशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज भी समझाते हैं, ਗੁਰਸਿੱਖ ਗੁਰ ਦੀ ਅੱਖ ਨਾਲ ਵੇਖੇ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਕੰਨ ਨਾਲ ਸੁਣਦਾ ਏ, ਗੁਰਸਿੱਖ ਗਿਆਨ ਸਰੋਵਰ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀਰੇ ਮੋਤੀ ਚੁਣਦਾ ਏ। जो गुरसिख सही मायनों में बन जाता है, जो गुरु के ज्ञान को कर्म में ढालकर अपना जीवन बना लेता है, कहते हैं कि फिर वो गुरसिख गुरु के दी हुई आँख से देखता है। जिस तरह गुरु की आँख किसी की बुराई नहीं देखती, गुरु के कानों से सुनता है, जिस तरह गुरु की आँख किसी की बुराई नहीं सुनती, हमेशा अमलेख लाल रतन जो हमें साध संगत में मिलते हैं, हमने इनको अपने मन में बिठाना है, इनको कर्म रूप में लाना है। कहते हैं कि ज्ञान कर्म में ढल जाए तो जीवन का श्रृंगार बने। जब ज्ञान के अनुसार कर्म होना शुरू हो जाता है तो फिर जीवन की सुंदरता बन जाती है। जग की शोभा वे बनते हैं जो गुरु को वचनों को अपनाते हैं, जो गुरु के वचनों को अपनाते हैं वो जग की शोभा बनते हैं। सतगुरु दातार के चरणों में यही अरदास करते हैं, हे मेरे मालिक दीन दयाल सच्चे बादशाह, जिस तरह आप जी ने हमें अपने चरणों में बिठाया है, इसी तरह अपने चरणों में अंतिम श्वास तक लगाए रखना। ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬਿਠਾਇਆ ਏ, ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਰੁਲ ਜਾਵਾਂ, ਕੀਤਾ ਏ ਜੋ ਮੇਰੇ ਤੇ ਉਪਕਾਰ ਨਾ ਭੁੱਲ ਜਾਵਾਂ। ਅਸੀਂ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਰੁਲਦੇ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਗਲ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਏ, ਸੁੱਖਾਂ ਨੂੰ ਤਰਸਦੇ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਤਖਤ ਬਿਠਾਇਆ ਏ। ਤੇਰੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਤੱਕਣੀ ਦਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਮੁੱਲ ਪਾਵਾਂ, ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬਿਠਾਇਆ ਏ, ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਰੁਲ ਜਾਵਾਂ। हे सच्चे पातशाह, हे सतगुरु गरीब निवाज, ऐसा कोई पल ना आए जिस पल हम तुझे भूल जाएं। उठत बैठत हर भजो साधु संग प्रीत, नानक दुर्मत छूट गई पार ब्रह्म बसे चीत। जब हम उठते बैठते चलते फिरते सोते जागते इसका सिमरन करते हैं तो ये पार ब्रह्म परमात्मा हमारे मन में बस जाता है। हे मेरे मालिक दीन दयाल सच्चे पातशाह, सबके ऊपर, सारे संसार के ऊपर अपना मेहर भरा हाथ रखना, मेहर भरी नज़र रखना, हमारे मन में वसुधैव कुटुम्बकम की भावना हो। हे मेरे मालिक, सबको अपने चरणों से जोड़ के रखना, तन मन धन के सुख देते हुए सेवा सिमरन सत्संग के साथ जोड़ के रखना।
किसी को कोई भी कमी ना हो, खुशियाँ इतनी हो कि कोई कमी ना हो। तेरी पूजा याद रहे, तेरी इबादत याद रहे। बख्श लो माता जी, बख्श लो माता जी। ना जाने किन भूलों से खुश होकर तूने ये प्यार दिया, वरना हम तो कहाँ थे इस काबिल जो तूने इतना सत्कार दिया। तेरी पूजा याद रहे, तेरी इबादत याद रहे। हे मेरे सच्चे बादशाह, इसी तरह हमें चरणों से लगाए रखना, चरणों से लगाया है, चरणों से लगाए रखना। साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. क्योंकि।